Hello everyone, welcome back to Mumma bacha talks. मुझे इंस्टा पे बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे थे कि आ, मेरे बेटे का जो स्टेट लेवल का एग्ज़ाम हुआ था तो उसमें किस तरह से उससे क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो आज इस वीडियो में आपको मैं आ, जो क्वेश्चन पैटर्न था कि किस तरह से वहाँ पे बच्चों से क्वेश्चंस पूछे गए थे, कितने क्वेश्चंस थे और क्या क्या रूल्स थे, वहाँ पे जाके क्या करना पड़ा था, मैं आपके साथ में सारी इन्फॉर्मेशन शेयर करूँगी। बट उससे पहले मैं आपके साथ में एक गुड न्यूज़ शेयर करना चाहती हूँ। मेरे बेटे का क्लास फर्स्ट स्टेट लेवल का रिज़ल्ट आ चुका है और आ, हम मध्य प्रदेश इंदौर में रहते हैं, तो उसका मध्य प्रदेश में सिक्स्थ रैंक बनी है। ये देखिए मध्य प्रदेश की रैंकिंग लिस्ट। इसमें जो मेरा बेटा है उसकी स्कूल में तो फर्स्ट रैंक है एंड मध्य प्रदेश में सिक्स्थ रैंक है। एंड सच में भी हम बहुत प्राउड पेरेंट्स हैं क्योंकि उस टाइम पे बच्चे के एग्ज़ाम्स भी थे, तो उसने इस एग्ज़ाम्स के बाद बस दस पंद्रह दिन उसको मुश्किल से प्रिपेयर करने का टाइम मिला था। प्रीवियस वीडियो में भी मैं आपको बता चुकी हूँ कि जो WIZ national spell bee exams होते हैं ये फर्स्ट से ट्वेल्थ क्लास के बीच में होते हैं और हर क्लास में फोर राउंड होते हैं। ठीक है, तो आज सबसे पहले हम फीस स्ट्रक्चर देख लेते हैं। देखिए fees state to state vary कर सकता है। मैं मध्य प्रदेश का आपके साथ में शेयर करूंगी। सबसे पहले स्कूल लेवल है, तो स्कूल लेवल की फ़ीस लगी थी टू हंड्रेड रुपीज़। उसके बाद इंटर स्कूल की लगी थी three hundred rupees, state grand finale की फाइव हंड्रेड एंड जो नेशनल मेगा फाइनल है इसकी लगी है two thousand four hundred rupees. Okay, तो ये हर स्टेट के लिए अलग अलग वरी कर सकता है। मैं मध्य प्रदेश का आपको बता रही हूँ। तो चलिए अब किस तरह से बच्चों से क्वेश्चंस पूछे गए थे मैं आपको उसकी इन्फॉर्मेशन देती हूँ। स्टेट ग्रैंड फिनाले पूरी तरह से ओरल होता है, इसमें बच्चे को कुछ भी रिटर्न नहीं करना होता है। ठीक है, इसमें दो सेक्शंस हैं, एक तो spell it right and words and meaning. ठीक है, तो इसमें जब हम वहाँ सेंटर पे गए थे, क्योंकि जो एग्ज़ाम सेंटर था वो मेरे बेटे का स्कूल नहीं था, हमें कोई दूसरा सेंटर दिया गया था, तो हम एडमिट कार्ड लेके उस सेंटर पे एग्ज़ाम देने गए। जब वहाँ पे हम गए तो हमें फिर एक फॉर्म दिया गया था इस तरह का। तो इस फॉर्म में हमें रजिस्ट्रेशन नंबर, बच्चे का नेम, स्कूल का नेम, उसकी क्लास, मोबाइल नंबर, ये सारी इन्फॉर्मेशन फिल करनी थी और उसको फिर एडमिट कार्ड के साथ में अटैच करना था। इसमें देखिए टोटल 200 क्वेश्चंस थे। एग्ज़ामिनेशन रूम में पेरेंट्स अलाउ नहीं थे और जो टीचर्स थी वो बच्चों को अंदर लेके जा रही थी। तो जो ये एग्ज़ामिनेशन शीट है, ये क्वेश्चन शीट है विथ एडमिट कार्ड बच्चे के थ्रू हमने पहुंचाया था।
जब बच्चा एग्ज़ामिनेशन रूम में जाता है तो वहाँ पे जो एग्ज़ामिनर है बच्चों से ये क्वेश्चन शीट ले लेता है और इसमें मार्क करता जाता है। तो देखिए, हर बच्चे को एक टाइम स्लॉट दिया जाता है। उस टाइम स्लॉट में बच्चा इस 200 में से जितनी भी Spelling बता पाए, जितना भी स्कोर कवर कर ले, ये बच्चे पे डिपेंड करता है। बट इसका भी एक रूल है। देखिए, जब बच्चा बच्चे से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो स्टार्टिंग के टेन वर्ड्स प्लस मीनिंग बच्चा गलत भी बता सकता है। एग्ज़ामिनर कुछ भी नहीं बोलेगा, वो ओनली ओके बोलेगा। अगर बच्चे ने करेक्ट बताया तो भी वो ओके बोलेगा, अगर गलत बताया है तो भी ओके बोलेगा। तो देखिए, जो स्टार्टिंग के टेन वर्ड्स है, या तो उसके मीनिंग्स भी पूछे जाएंगे या ओनली फिर आ, उसकी Spelling पूछी जाएगी, या एग्ज़ामिनर पे डिपेंड करता है। बट बच्चा जैसे ही इलेवेंथ नंबर पे पहुंचेगा तो उसको इलेवेंथ नंबर का जो Spelling या फिर वर्ड मीनिंग है वो मिस एंड आउट होता है। मिस एंड आउट मतलब इलेवेंथ नंबर पे बच्चे से जो भी पूछा जाएगा बच्चे को वो करेक्टली बताना ज़रूरी है। अगर बच्चे ने करेक्ट बताया तो वो कंटिन्यू आगे भी आपसे पूछते जाएंगे, और अगर बच्चा इलेवेंथ नंबर की Spelling या फिर वर्ड मीनिंग गलत बताता है तो वहीं उसे आउट कर दिया जाएगा। देखिए, हर स्टेट का अलग अलग रूल हो सकता है। मैं मध्य प्रदेश का बता रही हूँ। कुछ स्टेट्स में ट्वेंटी फर्स्ट नंबर का जो वर्ड है वो मिस एंड आउट होता है, बट मेरे बेटे के टाइम पे जो उसकी एग्ज़ाम शीट में था वो इलेवेंथ नंबर का जो मीनिंग था वो मिस एंड आउट था। तो इसलिए ज़रूरी है कि बच्चा जो इलेवेंथ नंबर पे एग्ज़ामिनर जो भी पूछ रहा है उसे अटेम्प्ट करना ज़रूरी है, वो भी करेक्टली। अगर बच्चा उसे करेक्टली बताएगा तो ही आगे उसे कंटिन्यू क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। एंड जो टाइम स्लॉट दिया गया है उस बीच में बच्चा जितना ज़्यादा बता सकता है उतना ज़्यादा स्कोर कर पाता है। देखिए, बहुत से बच्चे क्या होते हैं कि रुक रुक के बोलते हैं या फिर बार बार मतलब रिपीट करते हैं तो उनका टाइम बढ़ता जाता है। और कुछ बच्चे हैं जो एक बार सुनते ही से उसका बहुत ही जल्दी रिस्पॉन्स कर देते हैं, बहुत जल्दी आंसर कर देते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लेते हैं, तो बहुत सारे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर, कर पाते हैं। तो इस तरह से देखिए स्टेट लेवल में बच्चों को ये जो वर्ड है इनकी मीनिंग पता होनी चाहिए। इसमें से बुक में से फिफ्टी परसेंट क्वेश्चंस आते हैं एंड फिफ्टी परसेंट बच्चा खुद से करता है। इसमें बच्चे से कुछ भी स्पेलिंग्स पूछ ली जाती है, जैसे abandon, bachelor, attention, acceptance, atmosphere, कुछ भी। तो बच्चे को ना ये Spelling पता होनी चाहिए। इसके बाद फिर बच्चों से मीनिंग भी पूछे जाते हैं, तो जो स्मार्ट वर्ड्स है इसके ही मीनिंग्स भी होते हैं। तो बच्चों को ना आ, सारे वर्ड्स की Spelling और साथ में उनके मीनिंग्स पता होना चाहिए। और ज़रूरी नहीं कि बच्चे ने जो याद किया है वही मीनिंग बताए, बच्चा अपने मन से भी उससे मिलते जुलते मीनिंग्स बता सकता है। बहुत सी बार एग्ज़ामिनर क्या करता है कि मीनिंग बोल देता है, जैसे कि the action of giving up completely, तो ये किसका मीनिंग है, किस वर्ड का मीनिंग है, तो बच्चे को पता होना चाहिए कि the action of giving up completely abandon का मीनिंग है। ठीक है, तो इस तरह से बच्चों को स्टेट लेवल की प्रिपरेशन करानी है। आ, कल मैं आपके साथ में एक नेशनल मेगा फाइनल राउंड का वीडियो शेयर करूंगी, जिसमें मैं आपको उसके रूल्स और किस तरह से बच्चों को उसकी प्रिपरेशन करनी है ये इन्फॉर्मेशन शेयर करूंगी। अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कुछ भी क्वेश्चंस पूछना है तो प्लीज़ आप कमेंट में क्वेश्चन पूछ सकते हैं, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई करूंगी। अगर वीडियो हेल्पफुल लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, फैमिली फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कीजिए।